अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने वाले हैं Authentic yemini Mandi. एग्जैक्ट वही टेस्ट वाली मंदी घर पर आप आपके किचन के सिंपल से मसालों के साथ बना सकते हैं। तो ये ज़बरदस्त टेस्टी सी मंदी की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर मंदी का मसाला बना लेते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पर एक टीस्पून काली मिर्च ली, थोड़े से लौंग लेते हैं चार से पाँच, एक दालचीनी का स्टिक है, दो टीस्पून धनिया है, पाँच से छः इलायची है, एक जावित्री का हाफ से भी हाफ से भी थोड़ा कम है फूल। तो अब ये सारे चीज़ों को हमको भूनना वगैरह कुछ नहीं है, बस ये जार में डाल देते हैं। जार में डालकर उसका एक पाउडर बना के साइड में रख लेते हैं। अब यहाँ पर ये गोश्त है, देखिए मटन की बना रही हूँ मैं यहाँ पर। तो मटन में देखिए यह है 900 ग्राम तक ये गोश्त है। तो मैं काफ़ी बड़े साइज़ के ये पीसेस है, आप चाहे तो थोड़े छोटे साइज़ के भी पीसेस कर सकते। तो वैसे तो होटल में जो सर्व किया जाता है वो डेढ़ सौ से 200 ग्राम तक की रहती बोटी, मगर ये जो गोश्त में हमको साबुत मसाले डालना है वो देख लेते हैं। दो इलायची है, थोड़े तीन से चार लौंग है, एक तेज़पत्ता है और हाफ टी स्पून काली मिर्च है, एक दालचीनी का स्टिक है, थोड़े से धनिया है, एक करण फूल है मतलब स्टार एनिस है। और देखिए थोड़े आठ से दस हरी मिर्च डाल लेते हैं साबुत और एक टीस्पून नमक डाल लेते हैं। ये सिर्फ गोश्त गलाने के हिसाब का नमक है। अब चावल में हम अलग से डालेंगे। अब ये जो हम मंदी का मसाला बनाए थे वो मसाला पाउडर वो डाल लेते हैं। हम जो सबसे पहले वीडियो में बनाए थे वो पाउडर डाल दिए। अब यहाँ पर फ्लेवर के लिए, अच्छा फ्लेवर के लिए लहसुन के जवे डाल लेते हैं छः से आठ। और यहाँ पर हमको अदरक लहसुन बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। Authentic जो मंदी रहती है उसमें अदरक लहसुन नहीं यूज़ करते, सिर्फ लहसुन का यूज़ किया जाता है और लाल मिर्च का भी यूज़ नहीं किया जाता, सिर्फ हरी मिर्च और काली मिर्च का फ्लेवर देते। अब इसमें ऐड कर लेते हैं पानी, जिससे हमको गोश्त को गलाना है। तो एक गिलास से डेढ़ गिलास तक पानी डाल लेते हैं। डाल के सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करके हम उसको प्रेशर कुक कर लेते हैं अच्छा गोश्त गलने तक। देखिए गोश्त अच्छे से गल गया। ये मैं मुझे तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट लगे इसे गलने के लिए। देखिए अच्छे से गल गया ये। तो अब इसे साइड में रख देते हैं। साइड में रख के देखिए, अगर आपको इसी तरीके से ये गोश्त को सर्व करना है तो ये बिल्कुल भी रेडी है खाने के लिए। इसमें हमको कोई भी ऑयल वगैरह नहीं डालना है। इसमें जो फ़ैट रहता उसका ख़ुद रिलीज़ होकर उसमें अच्छा फ्लेवर आ जाता गोश्त में। अब यहाँ पर हमको चावल बना लेते हैं। चावल बनाने के लिए बड़ा सा बर्तन ले लिए, उसमें ऐड कर लेते हैं। एक किलो चावल के हिसाब से हमको 200 से 250 ग्राम तक ऑयल लगता, मगर हम साथ में यहाँ पर थोड़ा सा बटर भी डाल रहे हैं तो 200 ग्राम ऑयल काफ़ी रहेगा। अब सबसे पहले हम ये जो पीसेस है उसको फ्राई, हल्का सा फ्राई टच दे देते हैं ऑयल का इसमें, तो फ्लेवर और ज़्यादा इन्हांस हो जाता और ज़्यादा अच्छा हो जाता। तो ये पीसेस हम इसमें डाल दिए, हल्का सा फ्राई कर लिए, चारों तरफ से फ्राई करके निकाल देते हैं पीसेस को। आप चाहे तो बिना फ्राई करे के भी सर्व कर सकते हैं चावल के साथ। अब यहाँ पर जो ऑयल था हम उसमें ऐड कर लेते हैं थोड़े से हरी मिर्च को तोड़ के डाल लेते हैं, पाँच से छः या जितना आप स्पाइसी खाना चाह रहे हैं, या तो चाहे तो आप हरी मिर्च का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं इसमें। अब यहाँ पर ऐड कर लेते हैं थोड़े से और लहसुन, आप चाहे तो होल भी डाल सकते।
या चॉप करके भी डाल सकते हैं। इससे अच्छा फ्लेवर आता। हमको इसमें अदरक लहसुन बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना। और लहसुन और हरी मिर्च को अच्छे से फ्राई कर लेते हैं यहाँ पर। लो टू मीडियम हीट पे फ्राई करने के बाद अब यहाँ पर ऐड कर लेते हैं हम जो गोश्त में से जो सूप बना था, जो गोश्त को अलग करने के बाद जो सूप रह गया था प्रेशर कुकर में, हम वो सारा सूप इसमें ऐड कर लेते हैं। अब हमको ये चावल के हिसाब से ऐड करना है पानी और सूप। अब मैं यहाँ पर एक किलो चावल के हिसाब से बना रही हूँ ये मंदी। सपोज़ आप अगर चाहे तीन गिलास अगर चावल ले रहे हैं तो आप इसमें डालेंगे पाँच गिलास पानी, मतलब डबल से थोड़ा कम। अगर आप सादे चावल लेंगे तो उसमें डबल पानी डाला जाता है, मगर बासमती में थोड़ा कम डाले जाते हैं। अब यहाँ पर हम ऐड कर लिए इसमें एक टीस्पून मंदी मसाला जो हम वीडियो के स्टार्ट में बनाए थे, और एक अच्छा खासा बड़ा क्यूब बटर का। अब ये सारे चीज़ों को डालने के बाद और थोड़ा सा एक टीस्पून नमक भी ऐड कर लिए हम ये चावल के हिसाब से। और आखिर और थोड़ी देर के बाद हम चावल थोड़े से और पकने के बाद चेक कर लेते हैं कि चावल में नमक बिल्कुल बराबर है या थोड़ा सा और लगेगा। तो अब अच्छे से थोड़ी देर पकने के बाद थोड़ा सा मुझे हल्का सा कम लगा नमक तो मैं हाफ़ टी स्पून और ऐड कर ली। हम गोश्त के साथ जो नमक ऐड करे थे एक टीस्पून था, चावल में एक टीस्पून डाले, फिर आप कम लग रहा तो हाफ़ टी स्पून और ऐड कर लिए। अब ये बिल्कुल एग्जैक्ट एग्जैक्ट ये क्वांटिटी है, ये इंग्रेडिएंट की परफेक्ट रहेंगे। देखिए अच्छे से चावल का पानी सूख रहा है यहाँ पर। हमको बिल्कुल भी लिड से इसको कवर नहीं करना है, अच्छा खासा पूरा पानी ड्राई होने तक इसे खुले में ही पकाना है। जब हमको चावल को दम पे रखना है बस तब हमको ये कवर करना है, इसे ढक्कन से या लिड से कवर अच्छे से कर लेते हैं। अब यहाँ पर अच्छे से चावल दम हो गए। अब यहाँ पर पीसेस के साथ हम इसे बिल्कुल स्मोकी फ्लेवर, जब हम अगर से लकड़ी पे पकाए तो किस तरीके का स्मोकी फ्लेवर आता, उस तरीके का हमको स्मोकी फ्लेवर देना है ये राइस और गोश्त में। तो हम यहाँ पर एक कटोरी में थोड़ा सा एक कोयला रख देते हैं। अब उसमें घी डाल लेते हैं या बटर जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप वो डाल लें और पाँच पाँच मिनट के लिए उसे स्मोक होने के लिए रख दें, अच्छा फ्लेवर आने के लिए रख दें। पाँच मिनट के बाद आप ये निकाल दें कोयला इसमें से बर्तन में से, तो अच्छा खासा इसमें स्मोकी फ्लेवर आ जाता। अगर आप ज़्यादा स्मोकी फ्लेवर फ्लेवर चाह रहे हैं तो आप कटोरी में मैं एक टीस्पून एक टीस्पून घी डाली, आप चार से पाँच टीस्पून डालकर वही वाला घी आप चावलों के ऊपर से डालेंगे जब, तो और ज़्यादा स्मोकी फ्लेवर और ज़्यादा टेस्टी होती है मंदी। तो अभी देखिए बिल्कुल रेडी है ये मंदी को सर्व करने के लिए। कैसे खिले खिले बिल्कुल ज़बरदस्त चावल है, जैसे देखने में खिले खिले चावल है ना, वैसे टेस्टी खाने में भी बिल्कुल। आप अगर चाहे आपका इत्तेफाक हुआ घर या गल्फ़ में जाने का तो आपको ये बिल्कुल गल्फ़ की याद दिला देंगी वो मंदी, इतनी टेस्टी और ज़बरदस्त ज़बरदस्त रहेंगी। तो अब इसे हल्का सा गार्निश कर लेते हैं हम थोड़े से काजू के साथ और थोड़ा सा तली हुई प्याज के साथ।
तो देखिए अभी हर हल्का सा चॉप किया हुआ हरा धनिया के साथ, ये चॉप किया हुआ हरा धनिया तो बिल्कुल मैं थोड़ा सा इसे गार्निशिंग के लिए यूज़ करी, बस इस वजह से तो मंदी में नहीं डली जाती है, मगर यहाँ पर हैदराबाद में इस तरीके से हल्का सा गार्निश करके देते। मगर यहाँ पर अब कुछ मिसिंग है तो हम यहाँ पर बना लेते हैं इसके साथ मंदी के साथ सर्व की जाने वाली चटनी मतलब कि shatta. अब यहाँ पर shatta बनाने के लिए चार टमाटर है, एक प्याज है, एक हरी मिर्च। अगर आप बिल्कुल मीडियम स्पाइस खाना पसंद कर रहे हैं तो एक हरी मिर्च काफ़ी रहेंगी, थोड़ी स्पाइसी है, यानी तो आप दो हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। अब उसके साथ थोड़ा सा हल्का सा नमक डाल लिए और थोड़ा सा विनीगर डाल लेते हैं हल्का सा, ताकि टमाटोज़ का कलर चेंज ना हो। बस अब उसे ब्लेंड कर लेते हैं तो ज़बरदस्त सा मंदी के साथ सर्व की जाने वाली shatta चटनी जो भी आप कह लें वो रेडी है। देखिए कितने ज़बरदस्त जैसा लुक है इसका, खाने में उतना ही टेस्टी और ज़बरदस्त रहेंगे रेसिपी। और ये मंदी को इसी तरीके से ये मंदी के थाले में सर्व करें और ये रेसिपी इस ईद पर ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। तो एंजॉय करें और खाएं खिलाएं खुश रहें। अल्लाह हाफिज़।